Hello guys, good evening, welcome to your YouTube channel younger age. So आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे Jute Corporation Of India, इसका 2024 का Full Notification Out हो चुका है। तो इसके बारे में आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। उसके पहले अगर आपने अभी तक हमारा Telegram Group ज्वाइन नहीं किया, इसको जरूर से ज्वाइन करिए। साथ ही साथ WhatsApp Channel जरूर से ज्वाइन करिए, इसमें मैं सारे वीडियोस को लिंक शेयर करता हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। इसमें तीन तरह के पोस्ट है। सबसे पहला है Accountant, इसमें आप देख सकते हैं एमकॉम वगैरह होना, पांच साल का एक्सपीरियंस चाहिए, सात साल का एक्सपीरियंस चाहिए बीकॉम वाले को, तब अप्लाई कर सकते हैं। तेईस पोस्ट का वैकेंसी है। अगला है Junior Assistant, इसमें आप देख सकते हैं सैलरी जो है आईडीए पैटर्न पे मिलेगी, तो अप्रोक्सीमेटली फिफ्टी थाउजेंड के आसपास आपकी सैलरी होगी। तीस साल मैक्सिमम एज लिमिट है, एक सितंबर दो हजार चौबीस को। बाकी कोई भी ग्रेजुएट कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है। आपका जो टाइपिंग स्पीड है मिनिमम फोर्टी वर्ड पर मिनट होना इंग्लिश में, और आपको एमएस वर्ड एंड एक्सेल चलाते आना चाहिए। पच्चीस पोस्ट का वैकेंसी है। बाकी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो। लास्ट है जूनियर इंस्पेक्टर, इसमें भी आपको जो है आईडीए पैटर्न पे सैलरी मिलेगी एस थ्री की। ट्वेल्थ पास कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है और तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए तब अप्लाई कर सकते हो। फोर्टी टू पोस्ट का वैकेंसी है। बाकी age relaxation as per government rule यहाँ पे आपको मिल जाएगा। एस सी एस टी पांच साल, ओबीसी तीन साल। Selection Process की अगर मैं बात करूँ Junior Assistant पोस्ट के लिए देख सकते हैं, इसमें आपका एक सिंगल एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, देन आपका टाइपिंग टेस्ट होगा and document verification, and last में फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी। क्वालिफाइंग मार्क्स यहाँ पे आप देख सकते हो general, OBC, EWS, ex serviceman candidate के लिए फिफ्टी परसेंटेज मिनिमम आपको लाना है रिटन टेस्ट में, and SC ST PWD candidate को फोर्टी फाइव परसेंटेज मिनिमम लाना है। इसका मतलब ये नहीं कि फिफ्टी परसेंट ला लिए तो आपका सिलेक्शन होगा, नहीं, बहुत हाईएस्ट स्कोर आपको करना होगा यहाँ पे, ठीक है। टाइपिंग टेस्ट इसमें क्वालिफाइंग नेचर में होगा, फोर्टी वर्ड पर मिनट जो है इंग्लिश में आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा वन इस टू फाइव के रेशियो में। सो एप्लीकेशन फी की अगर मैं बात करूँ, S C S T PWD candidate के लिए कोई भी एप्लीकेशन फी नहीं है। बाकी सभी कैटेगरी के लिए टू फिफ्टी रुपीज इसमें एप्लीकेशन फी है। एग्जामिनेशन सेंटर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं major jute growing state capital and city of India, वहीं पे आपका एग्जामिनेशन सेंटर होगा। आप मैक्सिमम जो है तीन सेंटर चूज कर सकते हो। इसमें आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन जो है वन ट्वेंटी मिनट का होगा, सिंगल सीटिंग में एक ही शिफ्ट में पेपर होने वाला है और हंड्रेड मार्क का पेपर यहाँ पे होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है, there will be no negative marking for wrong answer. तो आप पूरे के पूरे अटेम्प्ट करके आ सकते हो। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर मैं बात करूं, कट ऑफ डेट एक सितंबर दो हजार चौबीस है, दस सितंबर दो हजार चौबीस से आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तीस सितंबर दो हजार चौबीस इसको अप्लाई करने का लास्ट डेट है। आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन की डेट आपको बाद में पता चल जाएगी। कोई भी प्रॉब्लम होती है हेल्प डेस्क का नंबर दिया हुआ है, इस पे आप कॉल करके डिटेल में पूछ सकते हो। अब जॉब लोकेशन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर मैं कॉर्पोरेट ऑफिस में जाऊंगा तो मेन जो हेड ऑफिस है Jute Corporation Of India का वो कोलकाता में है, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर मैं रीजनल ऑफिस की बात करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वेस्ट बंगाल, आसाम, बिहार, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, त्रिपुरा, तो इन्हीं स्टेट में आपका पोस्टिंग होगा, ठीक है। तो सोच समझ के आपको अप्लाई करना है और हो सकता है इन्हीं स्टेट में आपका एग्जामिनेशन सेंटर भी होगा। बाकी इसका एग्जाम पैटर्न क्या होता है, कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसके रिगार्डिंग ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया हुआ है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा प्रीवियस वीडियो का, उसको आप देखिएगा, आपको एग्जामिनेशन पैटर्न इजीली समझ में आ जाएगा। ठीक है, बाकी अप्लाई करने का लिंक कल एक्टिवेट होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अप्लाई करने का लिंक डाल दूंगा, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो। छोटा सा अपडेट था। बाकी वीडियो पसंद आया लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करना।